क्या खूब कहा किसी ने फूलों को भी कहा मालूम होता है कि अगली सुबे उन्हें मंदिर जाना है या शमसान जाना है हर पल मुस्कराओ इस दुनिया में और बनाओ अपनी एक अलग पहजान आज आपको एक छोटी सी कहानी शुनाती है सायद आपको भी अपने दुख के पल में ये कहानी सुनके या अकेले पन में ये कहानी सुनके जीवन का एक नया रास्ता मिल जाए कहानी है अमेरिका के एक छोटी कपल की कहानी है उन दोनों के बीच में काफी टकराव चल रहा था का कlü उथल पितल थी उनकी जिंदगी में वो अपनी जिंदगी से परिशान हो चुके थे अंतिता उनोंने नेले लिया कि वो अप तलाक ले लेंगे उन लोगोंने तनाक का नेले लेके कोड में गए और दिसीजन हो गया उनका तलाक हो जए लेकिन तलाग के मौाउजे की रूप में बहुत भारी रकम जो थी वो पती को चुकानी थी लेकिन चुकि वो अपनी जिन्दिगी की इस ओवापो और रोज की छटपटाहट से इतना परिशान हो चुका था कि उसने सोच लिया कि वो दे देगा उसने अपने जीवन की सारी कमाई, सारा पैसा, सब कुछ तलाग में जो है वो दे लिया जब वो सारा पैसा देके बाहर निकला कोड से तो उसने अपनी जेब में हांट डाला तो देखा उसके पास सिर्फ 100 डॉलर बचे थे उसे कुछ समन में ना आया उसे लगा क्या करें आत्महत्या कर लें या चले जाएं अब क्या है जिन्दिगी में परिवार भी नहीं रहा समाज में भी वो इस्थान नहीं रहा उसकी सारी स्थन दौलत भी चली गई अब वो किस तरीके से जीवन बताए तब ही अगली पल उसके मन में एक विचार आया सो डॉलर है ना तो क्यों ना मैं मरने के पहले इन सो डॉलर से भी बहुत सारा जो है इंज्जॉय कर लो और मस्ती कर लो फिर मरने वो उन सो डॉलर को लेके जो है एक पब चला गया कैशिनो चला गया उसने सोचा चलो वो वहाँ जाके जुआ खेलता अपनी किसमत देखता है फिर उसके बाद उसको अब जीना ही नहीं है जब वो वहाँ पहुचा तो कैशिनों में एक काफी लंबी लाइम लगे हुई थी वो भी उस लाइम में लग गया अपनी बारी का इंतिजार करने लगा आने की थोड़ी देर बार जब आगे के लोग आगे बढ़ते जा रहे थे वो जब थोड़ा आगे खिसका तो कैश में जो है पेपर लगे हुए थे अचानक कि उसकी नज़र पेपरों पे गई उसने उनमें से एक पेपर निकाला और उसमें देखा कि उस पेपर में लिखा हुआ था कि एक गोल्ड माइन जो है उसका ओक्सन होना है तो उसने सोचा चलू चलते हैं वहाँ जाकर ही देख लेते हैं क्या होता है किसमत कुछ नहीं होगा तो उस गोल्ड माइन में ही कूद के मैं अपने आत्महत्या कर दूँगा वो वहाँ से निकला और सीधे वो गोल्ड माइन में चला गया जंगलों के बीस थी सरकार ने उसमें काफी प्रयास किया काफी खोदा लेकिन उसमें से सोनाब नहीं निकल रहा था वो एक गड़े के रूप में हो गई थी वो वहाँ पहुचा लोग पहले से ही वहाँ बैटे हुए थे लिकिन आशरी की बात देखिए उसके अलावा कोई और खरीदार वहाँ पहुचा ही नहीं उसको वो उतने ही 100 डालर में वो गول्ड माउइ उसको दे दी गई उसने का इसमें क्या करें अंदर गया काफी लों से का उनोन का अब इसमें से कुछ नहीं निकलता ही दो पहर के दो बज रहे हूंगे तीन बज रहे हूँगे उसने का आप क्या किया जाए पहले तो गहरे गड़े को देखके उसके मन में विचार आया कि मैं यहीं पर ही कूज के आत्मात्या कर लेता हूं लेकिन फिर वहां और जो मज़ूर थे या वो उसने सुचे चलो भी तीन घंटे हैं थोड़ी तो खुदाई कर ही लेते लो उने का देख लेते हैं क्या होता है और उसने वहां पे खुदाई स्टार्ट कर वाई लेकिन ये क्या अगले एक देड़ घंटे बाद ही जहां पे उसने जिस गड़े में जिस जगे खुदाई की थी वहां पे सोने का अकूर बन्ला निकला और वो सोना की जो वो माइन्स थी उसका मालिक हो चुका था वो सारा का सारा उसका हो गया वो गोल्ड माइन के मालिक के रूब में विख्यात हो गया फिर से उसके पास सब कुछ आ गया देखा आपने एक पल में ही किसमत बदल गई एक पल में ही सब कुछ फिर वापस हो गया एक पल में ही दुनिया फिर हरी भरी हो गई इसलिए कहते हैं हर पल मुश्कराओ, क्या मालूम अगला वो पल आपको आगे आने वाला अगला पल आपको क्या दे जाए ये आपको मालूमी नहीं है इसलिए जीवन की हद परिस्थिती में आप आगे बढ़ने का प्रयास करें और कुछ करें क्यूंकि हम भी नहीं जानते हमारा आगे आने वाला पल देवन में हमको क्या देगा कितनी सारी खुशियां प्रदान कर दे इसलिए हम अपने इस वर्तमान पल को भी उसी तरह खुश दे आम आफ हमारा बड़ाय और क данte कैसी लगे आपको यह चोटी सी कहानी फिर मिलूंगी एक नई सोच एक नई पहल के साथ जाते जाते आपसे फिर कहना चाहूंगी कर देखाओ जीवन में हुझ ऐसा कि लोग भी करना चाहें आपके जाता फिर आती है एक नई सोच एक झाल झाल